अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।
एमए स्टेडियम में Suresh raina क्रिकेट अकादमी की ओर से आयोजित सिलेक्शन ट्रायल में युवाओं ने बढ़ चढ़कर भाग लिया। करीब 500 युवाओं ने ट्रायल दिया। सुरेश रैना की मौजूदगी में युवाओं ने गेंदबाजी और बल्लेबाजी में अपनी प्रतिभा को प्रदर्शित किया। इसमें चयनित खिलाड़ियों को अकादमी प्रशिक्षण देगी। जम्मू संभाग के विभिन्न जिलों से युवा ट्रायल देने पहुंचे थे। डोडा, किश्तवाड़, रियासी, राजौरी से आए युवाओं ने कहा कि ओपन ट्रायल है, जिसमें प्रतिभा होगी उसका चयन होगा। हालांकि सुरेश ट्रायल के तय समय पर नहीं पहुंच पाए थे, जिसके कारण कुछ समय तक युवाओं में थोड़ी निराशा दिखी। सुरेश रैना ने कहा कि प्रदेश के युवाओं में प्रतिभा है, लेकिन स्पोर्ट्स काउंसिल की ओर से सुविधा का अभाव है। जिलों से आने वाले बच्चों के पास पर्याप्त स्पोर्ट्स किट नहीं है। स्पोर्ट्स काउंसिल में कोच की कमी है। खिलाड़ियों को जिला स्तर पर तैयार करना होगा। इतने कम समय में इतनी संख्या में खिलाड़ियों का ट्रायल के लिए पहुंचना उनमें जुनून को दिखाता है। उन्होंने कहा कि स्पोर्ट्स काउंसिल ने जिला स्तर पर cricket में काम नहीं किया है, जिसको शुरू करने की जरूरत है।
All the youngster, they need turf wickets. Facilities has been lacking. I don't know how many months or how many years. मुझे लगता है थोड़ा स्पोर्ट्स काउंसिल को they need to take the initiative, क्योंकि बच्चे इतनी दूर से आए हैं तो उनके पास टर्फ विकेट नहीं है इधर, एक ही विकेट पे हम प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो लगता है कि काफ़ी काम करने की ज़रूरत है। एक्सपीरियंस तो बहुत बच्चे इतने, देखो आप कितना जोश है सब लोगों में, लेकिन फैसिलिटीज़ तो they need to improve the facilities first, क्योंकि डिस्ट्रिक्ट में इन्होंने काफ़ी काम नहीं किया है। पता नहीं, I don't know how many years they have not done any work. कि डिस्ट्रिक्ट से बच्चा 200-200 किलोमीटर दूर आ रहा है, तो डिस्ट्रिक्ट से cricket नहीं अच्छा है, तो इसलिए काउंसिल के यहाँ पे स्टेडियम में आ रहा है। तो मुझे लगता है कि काफ़ी काम करने की ज़रूरत है इधर, और बच्चों को जब फैसिलिटीज़ मिलेगी, हम भी गांव से खेलें, हम भी ऐसी जगह से खेलें जहाँ फैसिलिटीज़ नहीं होता था, फिर भी कहीं ना कहीं ऐसे अच्छे सीनियर होते थे जो सपोर्ट करते थे। But I think government is looking for that and they really want to improve this J&K का पूरा जो cricket infrastructure, they really need to improve. So I hope कि ये इवेंट के बाद हम दोबारा फिर आएंगे पूरी टीम के साथ, तो they want to get the system and at the same time they really need to improve the infrastructure in domestic cricket.
पहले तो स्पोर्ट्स की जो एक्टिविटीज़ रहती थी, जैसे cricket है, तो पहले तो इन्वॉल्वमेंट नहीं थी इंटरनेशनल अगर देखा जाए, बट धीरे धीरे इंटरनेशनल प्लेयर्स इस चीज़ में इन्वॉल्व हो रहे हैं, यहाँ अकेडमी खुल रही हैं, तो उसका फ़ायदा ही है यहाँ के जो यूथ है, जो बच्चे जो cricket खेलना चाहते हैं, आगे अपनी कंट्री के लिए अपने रिप्रेजेंट करना चाहते हैं, अपनी स्टेट को, अपने इंडिया को रिप्रेजेंट करना चाहते हैं, तो ये कहीं ना कहीं अच्छा स्टेप है, जिसके कारण एक अच्छी अचीवमेंट भी है उन बच्चों के लिए कि अपनी अपनी परफॉर्मेंस को आगे एनहांस कर सके, इंक्रीज़ कर सके, ताकि आने वाली जनरेशन के लिए भी हेल्पफुल हो।
जम्मू मतलब J&K से होने के नाते यहाँ पर एक्टिविटीज़ उतनी कंपेयर टू अदर स्टेट्स उतनी ज़्यादा रहती नहीं थी पहले। तो अभी हमने उनके रिसेंट सोशल मीडिया पे भी देखा, जैसे अनंतनाग पे उन्होंने किया तो वहाँ पर काफ़ी तादाद में लोग आए थे। तो एक होप और एक्सपेक्टेशन रहती है कि जैसे अब एक सीनियर इंडियन टीम के प्लेयर, इंटरनेशनल प्लेयर्स With support from government and other people, जब वो एक डेडिकेटेडली आ रहे हैं, काफ़ी उन्होंने कंसेक्यूटिवली काफ़ी जगहों पे ट्रायल अनाउंस भी किया और जगह पे ले भी चुके हैं, तो वैसे हम देखते हैं कि it's good platform for us कि हमें एक मौका मिलेगा एक फुल फ्लेज ऑफिशियल और प्रोफेशनल लोगों के साथ एक खेलने का, और मे बी हमारे लिए एक प्लेटफॉर्म बन जाए आगे जाने का।
Suresh Raina ने अब्दुल समद के बारे में बात करते हुए आगे कहा कि खिलाड़ियों को प्रेरित करने के लिए प्रतिभा के साथ बेहतर सुविधा और प्रेरणा की जरूरत होती है। अब्दुल समद को देखकर अन्य युवा भी प्रेरित हुए, लेकिन हमें पहले खिलाड़ियों को सुविधाएं देने की जरूरत है। अगर युवाओं के पास cricket किट ही नहीं होगी तो वो कैसे खेलेगा। Kashmir संभाग में बर्फ गिरने के कारण अब जम्मू में अधिक फोकस रहेगा। कुछ समय बाद युवाओं के लिए एक छोटी प्रतियोगिता आयोजित करवाने की कोशिश करेंगे।
नहीं, उसने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया and I think he showed कि करेजमेंट कैसा होता है एंड सेल्फ मोटिवेशन क्या होता है। ऐसी लैक ऑफ फैसिलिटीज़ में still he has done so much wonders to IPL। I have faith in him, I have spoken to him, तो मुझे लगता है कि वो अच्छा करेगा। ऐसे बहुत सारे प्लेयर होंगे जो समद को देख के और भी आना चाहेंगे कि खेलना चाहेंगे जम्मू Kashmir first class team के लिए और IPL के लिए। अभी दो टीमें और आ रही हैं, तो अभी जम्मू Kashmir अभी पूरे BCCI का भी स्टार्ट होने वाला है फर्स्ट क्लास 2020। तो मुझे लगता है कि काफ़ी टैलेंट है, but they need to get their facilities first कि बच्चों को जब तक सामान नहीं होगा खेलने के लिए तो कैसे इंप्रूव करेंगे वो लोग। नहीं, एडवाइस नहीं sir, they just want to enjoy। इतना जोश देख के मुझे ऐसे लगा कि इतने शॉर्ट नोटिस में इतना बच्चे दूर से आए हैं, तो लेकिन डिस्ट्रिक्ट cricket अगर थोड़ा सा और अच्छे से वो इम्प्रूव करेंगे and they will get lot of coaches who have played the game before, sports council में जो cricket खेला वो बंदा होगा, तो मुझे लगता है कि वो काफ़ी इम्प्रूव कर सकते हैं। नहीं तो मैं भी 15-16 साल खेला हूँ, 500 मैच खेला हूँ कंट्री के लिए, मुझे पता है कि कितना मेहनत करना पड़ता है एज ए प्लेयर, बहुत दूर दूर से आना पड़ता है। फैसिलिटीज़ मिलेगा तो बच्चा फिर जी जान लगा के खेलेगा। नहीं, पूरा अभी देखेंगे सर, अभी इधर आए 2 दिन उधर थे, जब मेरा भी अभी कैंप स्टार्ट हो गया उधर यूपी में, तो अभी यहाँ पर बर्फ़ गिरने वाली है श्रीनगर में, तो कोशिश होगी जितना जम्मू में करें उस टाइम पे। We planning to have a small tournament, I spoken to few of the official, तो मुझे लगता है बच्चों को थोड़ा एक बार देख लें, उसका थोड़ा फैसिलिटी मिलेगा तो बच्चों के लिए अच्छा होगा।